मेरा नाम है डॉक्टर सुनिल कुमार आणा और जिस विशे पे मैं बात करने वाला हूँ उसका नाम है पॉलिमोर्फस फ्लाइड इरॉप्शन या सन एलर्जी या इसको हम लोग फोटो डर्माट आडियोज बोलते हैं जब आपके शरीर में एक्जीमा जैसे लप्शन शुरू हो जाए फोटो यानि दूप की वज़े से ये केस सब पेशिंस में नहीं मिलता ये उनी लोगों में मिलता है जिनका स्किन सन के प्रती एलर्जीक हो जाता है वक्त के साथ या पहले से ही होता है यानि कि स्किन की सेंसेटिविटी टूँर सनलाइट बढ़ जाती है इसके इसमें क्या देखने के लिए मिलेगा कि आपके चम्डे के उपर खारिश होती है और चम्डे पर लाल रंग का रैश बन जाता है और कभी-कभी बारेक बारेक दाने भी देखने के लिए चमड़े पे मिलते हैं इसके symptoms क्या हैं? कैसे आप पचानेगे कि आपको PMLE यानि पोलिमोर्फिक लाइडर अरुशन है तो पहला चीज है कि इसमें जलन होती है और इसमें कापी तेज खुझली देखने के लिए मिलती है ये हरदम आपको exposed areas पे देखने के लिए मिलेगा जैसे हातों के पास, जैसे गर्दन पे, जैसे च्छाती के पास तो आपको ये पचान हो जाएगी कि ये PMLE है, इसमें लाग रंग के दाने से निकलाते हैं जिसमें कभी-कभी bliss पे और पानी के बुलगुले से भी देखने के लिए मिलते हैं ओचमड़ा हलका सा उभ जाता है, वह भार सा ले लेता है, जैसे पित की केस में देखने के लिए मिलता है अब हम बात कर लेते हैं जनरली आपको कौन से अरिया से मिलेगा जैसे आपने बताया, नेक पे मिल जाएगा, अपको अपर चेस पे मिल जाता है Arms, Forearms पे और आपको Hand पे देखने के लिए मिलता है Generally ये condition चेहरे पे नहीं आती है पर समय के साथ Melal region यानि गाल के पास थोड़ा सा माथे के पास या कान पे भी देखने के लिए मिल जाता है अब हम बात कर लेते हैं कि ये बिमारी generally कैसे होती है इसका cause क्या है तो इसका A की cause है वो है Sunlight Sunlight में Ultraviolet A and Ultraviolet B rays होती है और इनी दो rays की वज़े से ये Sun energy देखने के लिए मिलती है अब हम बात करते हैं इसका हम लोग test कैसे करेंगे तो पहला तो है जब डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो आपके कुछ black test करवा सकते हैं वो आपकी skin की biopsy करा के देख सकते हैं या वो photo testing कर सकते हैं मतलब आपको थोड़े के लिए धूप में खड़ा करके कुछ अंग को धूप में रग देते हैं और पिचान करते हैं कि अब उसमें rash आ रहा है की नहीं आ रहा है तो उसको photo testing होता है कुछ और बिमारियां भी होती हैं जिसमें कि धूप के वज़े से आपके skin पे ऐसे रैशे देखने के लिए मिलते हैं जिसे solar reti के रिया मतलब पित उचलना धूप में दूसरा होता है lupus grass जैसे DLE, SLE करके विमारी होती है जिसमें कि जब रूप में जाते हैं तो चेहरे के ओपर आपके scalp के ओपर, आपके arms के ओपर जखम का एक रूप बन जाता है रैश ओपर जाते हैं उस case में देखने के लिए मिलता है या बहुत लोग में chemical photosensitivity देखने के लिए मिलती है या वो कोई cosmetic cream का यूज करते हैं fragrance का यूज करते हैं या कोई ऐसी medicines का यूज करते हैं तो उसके वज़े से भी ये condition देखने के लिए मिल जाती है इसका treatment क्या है पहला तो देखिए ऐसा है कि धूप से बचिए पूरे बाजू की कपड़े पैन के रखिए sunscreen, broad spectrum, sunscreen का यूज करिए कोशिश करिए कि सुबह 9 से लेकिए चार की बीच में आप धूप में डेरेक्ली ना जाएं अगर जाना पड़े तो अच्छे से cover up कर गए जाए तो पहले precautions हो गए और अगर आपको ये बिमारी फिर भी ठीक नहीं हो रही है तो कुछ खाने की दवाईयां कुछ लगाने की medicines हम prescribe करते है जनरली इसमें steroids की cream दी जाती है जैसे momithazone, hydrocortisone, globitasol इसमें हम लोग add करते हैं baclamethazone, vitamethazone tubes हम add कर देते हैं ये लेकिन short course लाए जाता है फिर भी ठीक नहीं होता तो कुछ steroids oral के form में दी जाती है जैसे prednisolone दी जाती है इसमें इसमें hydrooxy chloroquinone 200 mg करके medicine prescribe करी जाती है इसमें कुछ और भी tubes दी जाती है ऐसे canc potrail दी जाता है tube के form में ये भी काफी efficient है और अगर इन सब चीनों से फरक नहीं पर रहा है तो आपको हम लोग कुछ ऐसी medicine देते हैं जो immunosuppression कहला दी है उससे भी काफी हद तक improvement आती है और आपके sharing में scar marks बनने के chances होते है आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो महाई चानल को subscribe करेए ऐसे ही वीडियोस हम all लाते रहेंगे आपके लिए कोई भी अगर आपका query हो तो comment section बताए हम आपको ज़र reply करेंगे धन्यवाए